क्विष्चन क्या कहे रहा है ए बी सी एक समकॉंड तिर्भूज है समकॉंड तिर्भूज मतलब जानते हो राइट हैंगल मतलब समकॉंड और तिर्भूज मतलब ट्राइंगल जिसमें कॉंड अ 90 is 90 दिग्री है α, b, aí, c के बराबर है तो फिर कॉंड B और कॉंड C का मान गयात की जी, बहुत ही आसान है, वेरी सिंपल सा है, ये, बहुत ही आसान है न ही चलो देखो कैसे, एसीज कुमार पट्जा पती जी, राम राम राम, कैसे ओ? लड़के बच्चे ठीक है न? चलिए देखिए चुकि यह सीनियर हैं गुरुजी है इसलिए मैंने ऐसे पूछा आप लोग के लड़के बच्चे नहीं चलो देखो बहुत अच्छे गुरुजी बेरी गूड 45 डिग्री आएगा देखो कैसे इधर समझो चुकि हमें एबी AC के बराबर दिया है और कोण A90 दिया है भाई बहुत ही आसान है सिंपल सा है कोण A90 दिया है तो आप क्या करोगे सबसे पहले आप लिखोगे दिया है इधर साइट से सलूशन स्टार्ट होता है यहां से जो दिया है पहले उसको लिखोगे उसके बाद फिर आगे कुछ करोग देखो क्या क्या दिया गया है आप लिखो हल या सलूशन एबी कॉल एसी कोई ट्रक में रीजन लिखो गीवें हिंदी मीडियम वाले लिखे दिया है कि एक बात और है यहाँ पर वह कौन सी बात है बच्चा ध्यान दो अच्छा साधी नहीं हुई चलो हो जाएगी देखो इधर साइड ध्यान दो यह भूजा बराबर है अबी एसी के बराबर है आपने ट्राइंगल का बेसी कांसेप्ट सिखा था वो क्या था बच्चा वो यह था कि बराबर भुजाओं के सामने के कोण बराबर होते हैं तो एबी के सामने का जो कोण है अपोजीट एंगल सी है और एसी का अपोजीट एंगल भी है यानि आप यह भी लिख सकते हो कि एंगल वी इक्वल एंगल सी लिख सकते हो ना बोलो यास यानो लिख सकते ह लेन लिखेंगे इंग्लिस मीडिय ही रहें आप यह हो गया अब इसमें क्या कर सकते हो आप हम सब ही जानते हैं कि तिर्बूझ के तीनों कोनों का जो योग होता बच्चा वो 180 होता है हम यहाँ पर लिख सकते हैं अंगल a प्लस अंगल वी प्लस अंगल c इक्वल 180 region क्या हो जाएगा region लिखो तिर्बूझ के तीनों कोणों का योग क्या होगा लिखो तिर्बूज के तीनों कोणों का योग एकसो असियन्स होता है ठीक है लिखलो इतना हो गया कौसम खाएं है क्या सर के बाद ही करेंगे सर के बाद मतलब क्या चलो ठीक है फिलाल बहुत अच्छे बिल्कुल किर्ण प्रमरय ने राइट्ट ट्रंस लैसलेशन लिखा है आप उजिट साइड ओफ-र राइट एंगल ट्रैंगल आर इककल बिल्कुल आप उजिट साइड आफ और राइट एंगल ट्रैंगल आर इक्वल जो6 एंगल मतलब क्या होता उ Hero बिप्रीज बराबर भुजा कि वो बराबर होते हैं इतना ठीक है हमें देखो एंगल एक अमान क्या दिया बच्चा नमबे दिया है यह 90 है एक बात और यहां से सीखो आप लोग बी जो है वो सी के बराबर है तो हम एक काम कर सकते हैं चाहे तो हम बी के जगा पर कोंड सी लिखते हैं और फिर दोनों को बी बी कर दें कुछ भी एक कर सकते हो तो हम क्या करेंगे एंगल बी को ऐसे लिख लेंगे और सी की जगा पर भी एंगल बी लिख देंगे अब बताव ऐसा काहे कर दिया हमने इतना बड़ा अन्याय काहे को हुआ ऐसा इसलिए हुआ क्योंकि B और C बराबर है तो हम लिख सकते हैं इसको दोनों की जगा पे B लिख सकते हैं बस आ गया आपका अंसर आ गया अब यह 90 और इसको जोड़ोगे तो 2 और यह V इक्वल 180 यहां से निकालोगे तो 2 भी यह 180 बटा ओ स्वरी देखो दो दो इधर आएगा भाग में हो जाएगा लेकिन पहले आप 90 इधर ले जाओगे तो यह minus में हो जाएगा यहां से आप angle V निकालोगे यह घटाओगे तो 90 आएगा यह 2 इधर जाएगा भाग में हो जाएगा फाइनल में 45 आएगा कि यानि कोंड भी कमान कितना आया कितना आया एंगल बी की वैलू आ गई 45 डिगरी तो आप इनको का लिक होगे भाई 45 डिगरी मिश्टर मिथुन सिंग तोमर जी बताओ क्या दिक्कत है 4.1 चैप्टर देखो बच्चा प्लेलिस्ट में है प्लेलिस्ट में आप जाके देख लो या फिर आप एक काम करो नंबर पर मैसेज कर देना आप उपर दिखरा वहां पर भी आपको मिल सकता है लेकिन आप प्लेलिस्ट में जाके देखो अच्छा होगा हो गया कुश्चन आता हां एंगल सी बराबर 45 डिग्री बाइट भी पैटालिस आया मैं लिखा आता एंगल सी पैटालिस है कोश्टक में रीजन लिख लो क्यूंकि एंगल भी इक्वल एंगल सी इसको किसी भी तरह से आप दिखा सकते हो हो गया ना इतना नीचे दिख रहा ना कोई दिक्कत दोनों के मान कितने आगे 45 चल रहा है कितने आगे 45 ना ठीक है चलें बहुत क्वाल्टी इंटरेनेट नहीं चल रहा है आपको नो दीमा चल रहा है चलिए ठीक है लिख लो भाई जल्दी से अनुपम यादो कीरन महर्या जी बिल्कुल बेरी गूड बहुत अच्छे आरा एकदम मस्ध दिख रहा है कोई दिक्कत नहीं है ठीक है चलिए लिख लीजिए नोट कर लो फटा-फट लिख लो बहुत ही मस्ध दिख रहा है एकद next question यह आपका 7 no question हो गया question no 8 कर लो तो आप खतम हो जाए ठीक है question no 8 लिखो चलो exercise 7.2 question no 8 उछके बाद 7.2 इंड हो जाएगा यह खतम हो जाएगा चलो मैं इथर From Iamond question मिटा रहा हूं जो बच्चे solution نہیں लिखे वो लिख ले अभी जो student उसका solution नहीं उतार पाए वो उतार ले चुकि हमने एक अच्छी विवस्था किया है question एक side, answer एक side तो हम question only raise करेंगे solution आपके सामने display पे दिखता ही रहेगा इसको लिख लेंगे तब उसको मिटाएंगे, चलो चलिए देखो, जो बच्चे नए हैं, उनको concept नहीं पता तो उनको दिक्कत होगी इसलिए आप starting की class जरूर देखिए नहीं तो यह नहीं समझ पाओगे B और C बराबर कहें हो गया ठीक है, शुरू में मैंने बहुत सारे concept करा हैं, आप लोग उनको जरूर देख लो, तभी मज़ा आएगा Question number 8 लिखो आप लोग class को like करो ने यार, मतलब कहना पड़ता तो अच्छा नहीं रहता है चलो जल्दी करो Question number 8 करा कि दर्साइये की, दर्साइये मतलब सिद्ध कीजिए, ठीक है, प्रूब कीजिए और क्या करना है, किसी संभाहु तिर्भूज, किसी संभाहु तिर्भूज का परते कौन साथ हंसका होता है, बहुत ही आसान है आप लोग यह बताओ, इसमें से कौन-कौन इसको कर लेगा चल्दी से यास बोलो हाथ उठाओ, फटाओ, फटाओ, हाथ उठाओ संभाहु तिर्भूज का परते कौन साथ अंस होता है, यह तो बड़ा छोटा सवाल है यार बच्चा है एकदम आजाएगा किरन मोर्या, रामफूल गौंड, सिवानी आदो, आयूस, भाई आसीस परजा पती आपको नहीं आएगा का बहुत गदाहा लड़का यार यह कमेंड नहीं आए अभी तक दो बार का है लाइक कर रहे हो, दो बार करोगे तो फिर कोई मतलब नहीं निकलेगा, एक के बार होता है सिखाएं क्या लाइक करना चलो देखो अगले सवाल पर हम लोग चलते आठों पर जो को बहुत आसान है, बिल्कुल सिंपल आईए, गायत्री, परसाथ, चतुरबेदी जी, सबी को आ जाएगा, चलो ठीक है, लेकिन मैं कर देता हूँ, चुकि हमारी जिम्मेदारी इफली मैं बता दे रहा हूँ तो फिगर मैं इधर साइट बना देता हूँ यह क्या है, देखो देख लो, आप लोग आएगा तब भी देख लो A, B, C, यह एक संभाहू तिरभूज है, संभाहू का मतलब होता वच्चा तीनों बुजाएं बराबर हैं, क्या है, तीनों बुजाएं आपस में बराबर हैं, चलो बना लो, हो गया अब सलूसन स्टार्ट होगा इधर साइड में, सलूसन दूसरी साइड में स्टार्ट होगा, अब मैं इधर साइड क्लियर कर रहा हूँ, बोर्ड, आप लोग बस एक छण का इंतजार करिए, मतलब कुछ पल का, चलो आप देखो यहां पर क्या दिया है, भाईया संभाहू तिर भूजा तो सिंपल सी बात है, तीनों भूजा बराबर होगी, तो आप लिखो सलूसन, यहां से स्टार्ट करो, देखो क्या है, देखो थ्यान दो, हल, सलूसन यहां से स्टार्ट होता है, A.B.E.C. a b equal a c equal b c यह बराबर है इसमें कुछ कहने की बात ही नहीं है breakout में चाहे लिख दो क्यों बराबर है क्योंकि भई संभाहुतिर बूजे breakout में रिजन लिख दो क्या है संभाहुतिर बूजे breakout में रिजन लिख दो संभाहुतिर बूजे चलो आगे क्या कर सकते हो? आगे यहाँ पर एक काम और कर सकते हो वो क्या है? इसके तीनों कोन भी बराबर है angle A equal angle B equal angle C क्यों बराबर है? breakout में लिको बराबर भुजाओं के सम् chicken कोन बराबर होते हैं? Indy में लिको English translation बताएंगी किरन मोर्य बताइए बराबर भुजाओं के सम्मू कोंड बराबर होते हैं देखो मैं बता दे रहा है उदर साइड में मैंने स्टार्टिंग में कांसेट शिखाया था जो बच्चे देखें उनको कोई दिक्कत नहीं है देखो भाई यह बराबर भुजा एबी एबी के सामने क जो कोन है वो क्या सी है लेकिन मैंने थोड़ा सा इसको को उल्टा लिखा अचार लिखो है इससे मैं सीधा भी कर सकता हूँ तो अगर देखा जाते के आप चैहां पर बचार लिखो मतलब तो यह हुआ तो इसकी से disciplines का hunter से एगर A C का सम्मूख कोड़ देखें तो B है तो A C का कायवच्चा B है और अगर B C का सम्मूख कोड़ देखें मतला आपोजिट एंगल तो A है तो इस तरह से ये बन जाएगा ठीक है इसमें कोई दिक्कत नहीं है इतना no problem आप देखो हम सभी चानते हैं कि तिरबुच के तीनों कोड का योगफल 180 होता है तो हम यहां लिख सकते हैं इंगल A प्लस इंगल B प्लस इंगल C इक्वल 180 इसमें किसी को कोई मुसीबत है तो बता दो और भाई कलास को लाइक करो यार इतने बच्चे जुड़े हैं मतलब कहना पड़े बहुत गंदी बात है लाइक करो जल्दिश चल क्या है तो युनों आपस में इक्वल हैं सब इक्वल हैं तो हमें काम कर सकते हैं चाहे तो सब की जगा पर A A कर दें या सब की जगा पर B B कर दें या सब की जगा पर C C कर दें बोलो कर सकते हो ना भाई सिंपल सी बात है कर सकते हो तो मानलो कि हम यह एंगल A ऐसे लिख बोलो कर सकते हैं कि नहीं जल्दी बोलो यास कर सकते हैं कर सकते हैं सिंपल सी बात है हाँ यहाँ पे सिर्फ A ही नहीं कर सकते हैं आप कुछ और भी कर सकते हो चाहो तो आप हर जगा B B कर दो चुकी तीनों बारा भन ना अपस में तो इस तरह से हमारा क्या आएगा 3 angle A equal 180 तो इस तरह से भाई साहब अगर ये इधर आएंगे तो ये तीन हो जाएंगे तो final में angle A equal 60 आएगा यानि कोण A कमान कितना आएगा 60 हनस आएगा चुकि हम जानते हैं हम जानते हैं कि कि तीनों कोण आपस में बरावर हैं इसलिए क्या हो जाएंगे इंगल B equal 60 इंगल C equal 60 सभी एक्वल हो जाएंगे नीचे दिख रहा है इधर साइड में लिक सकता हूं क्या है हा लिक सकता हूं चैनल जगा है तो मैं थोड़ा साइड लिख देता हूं आप लोग इधर देख लोग यह लो ठीक है अब अब यहाँ आप लिखोगे आता हाँ एंगल B equal 60 एंगल कामा लगा के C equal 60 नीचे रीजन लग देना चूंकि एंगल A equal एंगल B एंगल C ये बराबर हैं नीचे लिख दो इसके बाद में इति सिद्धम या फिर आता हाँ सिद्ध हुआ इंगलिस वाले लिख देंगे हैंस प्रूब्ड हैंस प्रूब्ड इस प्रकार सिद्ध हुआ ठीक है समझ में आ गया ना सभी को किसी को कोई डाउट है तो बता दो अच्छा चलिए ठीक है बिल्कुल बहुत अच्छे very good चलिए ठीक है आसीज कुमार परजापती सर देखो भाई चाय लेके आए हुए हैं आप लोगों को पीना है तो बताइए लाइए इन लोगों को भी पिला देते हैं वैसे कलास तो खतम हो गई है तो भाई कौन-कौन चाय पीएगा चलो बताओ पहले फटाफट आप लोग में से कौन-कौन चाय पीने वाला जल्दी से बताओ देखो बहुत बड़ा कप आया इसमें आदा लीटर चाय चलो ठीक है तो आप लोग क्या कहते हो रागी आपका चैप्टर खतम हो गया बाई साब भी लोग पी ओगए अरे यार एक ही तो है कितना लोग पी ओगए चलो थोड़ा थोड़ा ले ले लेना चलो लेकिन अभी आज नहीं पिलाएंगे क्योंकि आज ना आज कलास ओबर हो चाय पीनी चाहिए लेकिन ज़्यादा नें नींग चाहिए ठीक है पहले साथ कालो अर्न बच्चों को चाय करनी चाहिए ए खाई कि आप लोग60 9 र стrichtर कि हम एनले से suck happened हो गया चेप्तर कि व्याया च्याइफ इनुर्य के नुए कि अल भूह एक हैच्परण जल्दी खतम हो 6-7 question करवा दे रहा हूं है ना साथ question करवा दे रहा हूं लगबग 2-3 question बच रहे हैं तो फिर क्या करोगे आप जो 2-3 question बच रहे बच्चा उनको खुद से कर लेना और हां जो इस्टुडेंट पूरा कोर्स जल्दी से जल्दी एक साथ देखना चाहते हैं चुकि यूटूब पे तो हर दिन 2-3 question होता है कभी कभी एक है question होता है तो आप प्लेश्टोर से PBR study का डाउनलोड करिए और वहाँ पर प्रीमियम क् कंप्लीट कोर्स एक साथ मिल जाएगा और आप अनलिम्टेट देख पाएंगे एक ही दिन में आप अपना पूरा कोर्स चाहो तो देख लो मतलब आपको एक अथा सब मिल जाएगा इस नंबर पे ज्वाइन प्रीमियम क्लास नाइंथ लिख करके मैसेज करिए वर्टसप प कहां पे हम है भाई आसीज चौहान हमको भी लेकिन चाय के साथ लग एलेजी जा चाहिए का बोल रहा भाई यार तुम मैं समझ नहीं पा रहा हूँ चलो ठीक है फिर बंद करें हां पीवियारी इस्टडी लाहबाद चनल पर रात के 9 बुज़े से फिर से लाइब होगा जो बच्चे पढ़ना चाहते जहां अभी आप जुड़े हो इस पे नहीं होता है यह तो बहुत बहुत शुक्री आप सभी को आज के लिए दना ही और सभी क्लास को जादा फे ज्यादा सेर करो बिलते हैं फिर नेक्स्ट